पॉलिटी में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं सम्विधान की इस विकास यात्रा में आजे हमने आपको कल के टॉपिक में जुडीशल एक्टिविजम के बारे में पढ़ाया हमने आपको बताया कि जुडीशल एक्टिविजम का बेस चाहे जुडीशल रिव्यू ही रहता है लेकिन जुडीशल एक्टिविजम कई मामलों में जुडीशल रिव्यू से डिफरेंट है यह एक तरह का जुडीशल डाइनमिजम है और यह जुडीशल रिस्ट्रेंट का एं मैंने कल के मीनिंग समझाते हुएम वह आपको बताया कि कि ये एक एक लौ मेखिंग का पॉर belonged के दोरह मैंने आपको बताया कि ये इस तरह कि जूपर है ब्लेशिशा को मैं चैलिस्आइं आप इस्टेइशन से प्रेश करते हैं ये एक आसी जुडिशाल समझने का प्रयास किया आज हम उसी पर आगे बढ़ने जा रहे हैं दो पॉइंट करके उस मेनिंग वाले से रह गए थे वह मैं आज बता देता हूं फिर हम आगे बढ़ जाएंगे पहला पॉइंट जो रह गया था हूं यह था कि जुडीशल डेसीजन मेकिंग देखिए जु डिसीजन मेकिंग की पावर किसके पास है अगर द्यान से देखें तो डिसीजन मेकिंग की पावर कैबिनेट के पास होती है डिसीजन टेकिंग पावर किसके पास है कैबिनेट के पास है कैबिनेट है जो देश के लिए निरने लेता है आपने नोटिस किया होगा कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को पास किया, cabinet ने इस प्रस्ताव को सहमती जताई, फिर उन प्रस्तावों पर कानून बनने के लिए आप उसे legislature में भेजते हैं, और उस पे जब law बन जाता है, तो cabinet का वो decision legitimate हो जाता है, और country के level पर execute हो जाता है, इसलिए cabinet को executive भी कहते हैं, यानि कि सरकार क कहते हैं, तो मुद्दा यह है कि decision making का काम यहाँ पर cabinet नहीं कर रहा है, सरकार नहीं कर रही है, decision making का काम यहाँ पर नयाले कर रहा है, judiciary कर रही है, तो judicial decision making कहते हैं, जब हम judicial activism की बात करते हैं, ओके, यानि कि कैसे होता है decision making, judiciary का क्याम है कि इन तथ्यों को स्थापित करना, कि ने किसी तरह का crime किया है या नहीं किया है कोई गुनायगार है या बेकसूर है जुडीशरी के सामने यह इस्टैबलिश होता है और जुडीशरी उन evidences के basis पर उन सभी के सभी सबूतों बयानों इनके अधार पर अपना निने देती हैं यहां पर भी जुडीशरी की कोई decision making नह एक fixed format है जिसके आधार पर वो यह test कर लेती है कि कोई भी law जो है वो ultra virus है या नहीं है अगला काम जुडीशरी का यह है कि वो आपके rights को protect करती है guarantee करती है लेकिन इन मामलों में जुडीशरी decision making नहीं कर रही है लेकिन activism का case अगर हम देखें तो judicial activism के case में जुडीशरी decision making करती पाए गई यानि कि जैसे ही आप decision making की बात करते हैं तो मतलब आप अपने personal views को एक space देते हैं subjectivity एंटर कर जाती है जुडीशरी जब अधर मामलों में काम करते हुए decisions देती है decisions वहाँ पर judgments हैं, decree हैं वो एक तरह के verdicts हैं तो judgment और decision making में अंतर होता है उस situation के support में और उसके opposition में evidences present किये गए और आपने ये judge किया कि जो evidences थे वो authentic थे या नहीं थे और उनके basis पर जो conclusion निकला वो क्या है तो that is the judgment लेकिन यहां पर है decision making तो एसमें decision making में आपके personal views एंटर करते हैं जहां judgment objective होती है वहीं पर decision making काफी हद तक subjective character की होती है तो इसलिए कहा जाता है कि एक तरह का judicial decision making process है इसमें judges के personal views consider हो जाते हैं और वो personal views हैं जो judges के decisions को guide करते हैं जड़िस को ऐसा लगता है कि right to life के तहर यह ज़रूरी है कि किसी को स्वक्ष पर्यावरण भी मिले ऐसा हो सकता है उस judge की अपनी निजी सोच हो और उस अपनी निजी सोच को judge ने अपने निरणे का अधार बनाया है निरणे यह है कि जीवन के अधिकार के साथ यह अधिकार भी आना जरूरी है कि आपको स्वक्ष पर्यावरण मिलेगा यह निरणे है यह हुआ decision आपने यह decision दे दिया लेकिन इस निरणे का अधार क्या है कि आपको लगता है कि जीवन के अधिकार के लिए स्वक्ष पर्यावरण का अधिकार भी अवनी वारे है ऐसा आपको लग रहा है अब judiciary कहती है कि हम यह इसलिए कर पाते हैं क्योंकि constitution हमें ऐसी mandate देता है वो कैसे constitution के अंदर दियो है जितने भी गया है कि आपको constitution assembly की debates को refer करना है आपको preamble को refer करना है constitution assembly की debates और preamble के concepts जो है वो constitution makers के दिमाग का दरवाजा है आप उनके दिमाग तक जा सकते हैं कि उन्होंने जो शब्द जो प्रावधान तब डाला तो वो क्यों डाला ऐसा judiciary के ओपर यह जिम्मेदारी डाली गई है तो judiciary कहती है जब हम constitution के provisions को देखते हैं तो उसको जब हम understand करते हैं तो उसमें जब जीवन का एक अधिकार है आपके पास जिसे कोई ले नहीं सकता except the procedure established by law इस जीवन के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए इससे जुड़े बाकी अधिकार आपको देने पड़ेंगे जैसे कि स्वक्ष पर्यावरन का अधिकार तो यह प्रियंबल की ही संकल्प है कि justice दे इस तरह से judiciary तो यह कहती है कि हमने कोई activism नहीं किया हमने तो वही रोल फुल्फिल किया जो constitution ने हमें accord किया लेकिन legislature और executive का ऐसा मानना है कि आप decision making का काम कर रहे हैं वो तो cabinet का काम था वो तो executive का रोल है और judiciary executive का रोल एंक्रोच कर रही है क्योंकि देश के लिए क्या फैसले ह होंगे यह तो देश के जनता द्वारा चुनी सरकार ही तै करेगी आपने स्वश्य पर्यावरण की बात कर दी उसके लिए कई तरह के अब नॉम्स बनेंगे उन नॉम्स की पालना करनी है तो कई सारे वाहन अब सडकों से चले जाएंगे अब रूल आ जाएगा कि डीजल व साथ ही एकसपायर हो गए और डिस्क्वालीफाय हो गये सडकों पर चलने के लिए उन सब का रोजगार याप लगग गया था उस समय आपने देखा किसा भौकाल मचा दिया था रात और रात क्योंकि कंईों अपने गहने घरबार गिरवी रखके किसी से सेकेंड हेंड स्कॉर्पियो किसी से सेकेंड हेंड इनोवा लिया था जो औरड़ी 9-9, 9-9 साल चल चुकी थी क्योंकि यड़गारियां खतम तो होती नहीं है और उनको था कि इन्हें 5-6 साल हम अभी और चलाएंगे और अपना पैसा वसूलेंगे तो सरकार कहती है कि देश की जनता के रोजगार के लिए जुडीशरी जवाब दे नहीं हम जवाब दे हैं जब संसद में प्रशन रोजगार का किया जाएगा जुडीशरी से नहीं किया जाएगा हमसे किया जाएगा जब हम वोट मांगने जाते हैं जनता के बीच तो जुडीशरी वोट मांगने नहीं जाती तो जुडीशरी का एवरी फाइव यर टेस्ट नहीं होता है लोकतंत्र में वो हमारा होता है जब हम वोट मांगने जाएंगे कि तो जनता हमसे सवाल करेगी वो सारे टेक्सी स्टेंड वाले हमसे ये कहेंगे कि भई आपके राज में ऐसा नियम आया हमारी गाड़ियां बिक गई हमारे गहने घर बिक गए हमारे बच्चे पढ़ाई से उठाने पड़ गए आप हमें रोजगार सुनिश्चितनी करके दे पाए आपने ये कैसा काला कानून एकदम से बना दिया कि 10 साल पुरानी गाड़ियां चले जाएं क्योंकि पर्यावरन को नुक्सान है आपने किसानों को खुंटी जलाने से क्यों नहीं रोका आपने बड़े-बड़े कोईले कारखाने बंद क्यों नहीं किये आपने खुब या वोट नहीं करते तो जुड़ी एक्जिक्यूटी भी कहती है कि यार लोगों का फायर लोगों का दंस और गुसा हम भोगें निरने जुड़ी शरीका है भुगत हम रहे हैं डिसीजन मेकिंग उसकी होनी चाहिए जिसे हर साल लोगों के बीच जाना है वो पावर स Chairman करने के लिए जो पावर है डिसीजन मेकिंग घर और सुब फानक साल पर हर पांच बश्क पर देश की जंता बोट करके एक कि बॉड़ी को देश के लिए सरकार करके नियम बनाने की शक्तियां देती हैं तो जिसे आप शक्तियां लेने जा रहे हैं जो लेने जा रहा है व इसलिए चलाते हैं, executive और legislature वाले, कि please don't do decision makings. You are here to pass judgments, you are here to provide decrees, you are here to give verdicts. Why you are doing decision making process? It is with the cabinet, it is with the executive and the law making process is vested with the legislature. You are here to check the validity of the laws prepared by the legislature. We being executive is here to do the decision making for the country and you are in the independent capacity is here to do the verdict judgment and guard the constitutions or to protect the fundamental rights of the citizens. Simple roles, roles are there, why are you doing this? But this is because subjectivity is here, because precedences, constitutional mandates, laws, demarcations, you have to feel that you need to do it. च्पार्णी के नहरें हैं, जैसे कुछ लोगों ने PIL अप्लाय किया कि हमारी कॉलोनी के पास एक फैक्ट्री लगी है, जिसके च्पार्णी आकर के गिर रहे हैं, जिससे हमारे नहर का पानी गंदा हो रहा है अब जुडीशरी में वह पी आयल लगाया गया और जुडीशरी ने निर्ने लेते हुए वह फैक्टरीज उस इलाके से बंद करने को कहा दिया वह फैक्टरीज उठा दी गई से जुड़ा अब एक्जिक्यूटिव यह कहती है कि जब हमें इस कंपनी को कहीं और डिस्लोकेट करना था तो हम वैल प्लैनिंग से चलते हम पहले इसके लिए कोई और फोकल पॉइंट एरिया या कोई अधर लोकेशन्स डी मार्केट करते वहां पर सारा सिस्टम ऑफ आजन बनना पड़ा और हमें फिर उसको अमल में लाने के लिए उसकी तामील करने के लिए कई बंदोबस्त करने पड़ गए तो डूंट डू डिसीजन में प्लीज यह हमें करने दीजिए हमारा काम है लेकिन जुडीश्री कहती है कि मेरा राइट है मेरा अधिकार है कि मैं समाज को जादा से जादा जस्टिस प्रोवाइट कर और वहां पर अगर जल दूशित हो रहा है तो जल में रहने वाले जीव और आसपास के लोगों का जीवन यापन वहां पर मुश्किल हो रखा है इसकी वज़ा से फेक्टरी बंद अगर करनी पड़ जाए तो कोई दिक् सब्सक्राइब करना चाहिए तो नहीं कर रही है आपकी क्रॉप्शन के रिजन की वज़ा से परिशान नहीं हो सकते मैं उन्हें निजात देने के लिए यह कि अपनी जगा पर सही होती है बड़ गेम तो हो जाती है यह एक तरह से जो डिसीजन से जुडिशरी के जज़िश से जीजिशान चाहिए यह एके मिए चीजन पर्सेश को सब्सक्राइब करते हैं त्रहें इसन पर समेंज्सक्रॉइफ जिट्ज़ी इसकी के लिए आप स्टेंडिंग को इनक्रीज करने यहां पर स्टेंडिंग का क्या पर्पस होता है ऐस्टेंडिंग वर्ड को समझीए लौ की भाशा में एक वर्ड आगे जागे लोकस से स्टेंड़ाय भी आएगा वह इसी के साथ जुड़ा होगा समझिये आपके पास कंट बिफोर दा लॉव, a second, सभी को समान संग्रक्षण भी है कानून का, equal protection of law भी है और आप सब law के सामने equal भी है, सभी कानून की नजर में समान है और सभी को कानून का समान संग्रक्षण भी परापता है, यह दोनों बाते आती हैं, हमारे equality before law के माम दोने, कानून की नजर में सभी समान है, इसके तहट आप कानून के दर्वाज़े खटकटा सकते हैं, जब भी आपको को समस्य आए, उसके ground से बताए गए हैं, यानि कि कानून के दर्वाज़े खटकटाने के लिए आपके पास कोई standing होनी चाहिए, आप किसी base पर खड़े होने चाहिए, आप किसी आधार पर खड़े होने चाहिए, आपका दिल नहीं लग रहा रातों को नीद नहीं आ रही, कानून का दर्वाज़ा नहीं खटकटा सकते हैं, मेरे दिल से महसा वाज़े आती है, की न मेरा देल लुटे या, कीने मे न। मार सूटे या, जट सा आफ कहें गहें, यू आर हविंग नो standing, आपके पास standing नहीं है, मेरे सामने खड़े रहने की यह कोई केस नहीं बना कि आपका दिल नहीं लग रहा की ने मेरा दिल लुट्या और की नहीं मार्स उट्या करके आप यहां आगे हैं इट इस नॉट दिल का मर्जा है आप देखिए जागे अपनी सेटिंग करिए अपना इलाज करा के पढ़ाई म मरखान लगी इस चकर में ये उसके पीछे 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 भाग रहा है तंग कर देगा परिशान कर देगा रस्ते रोके रिंख रोके गाड़ियां रोके कई कुछ करेगा अब स्टेंडिंग क्रियेट हो जाएगा और पर्सन एसकी कप्लेंट फाइल करेए और कंप्लेंट पाइल करते हो परसन यह कहेगा कि यह जीवन को परिशानी में डाल रहा है मुझे इससे थ्रेट है मेरे आने जाने को परिशानी मेरी समाज में छबी विगाड रहा है यह standing बंती है तो इस standing के आदार पे case लगेगा पहले matter में standing नहीं थी दूसरे matter में standing थी तो आप जो case ले करके अपना जाते हैं, code के सामने, आपका extending होना चाहिए, आई बास समझ में, जैने कि आपके पास code जाने का अधार होना चाहिए, निराधार नहीं हो सकते, जैसे कि ध्यान से सुनिये, A और B में लड़ाई और मार काट हो रही, A ने B को मुक्के मारे, B ने C, के लाती, A, B ने A को मुक्के मुक्के, इपनीकर लाते मार ली हैं, लड़ाई होई है, मॉलबा काट हुआ है, silence होना जा सकते, इसने A ने B प अटाय किया, B ने B ãद में प्र है कि अटा लगेगा, आटक हो और बिर देगा दोनों लड़ाई में पढ़ जाते हैं, और दोनो पर दोनों मैंजिस्ट्रे के सामने पेश होते लेकिन बेगानी चादी मदुल्ला दिवाना किम हो अब छट से सी देख रहा था सी एक दूर की चत से देख रहा दूर की चत से कहता है एक बड़ा मर रहे हैं आपस में मर रहे हैं तेरा कोई क्या है तो मतलब वह लड़ रहे हैं तेरा क्या हो रहा है तेरा को कोई चोट लगी हो पत्थर उड़का है तरह नहीं बस लड़ रहे थे मैं आ गय था बी के पास था सी के पास स्टेंडिंग नहीं है क्योंकि सी पर्सनल इंवाल नहीं है एका इसमें पर्सनल इंट्रस्ट है बीका इसमें पर्सनल इंट्रस्ट है सी का इसमें क्या पर्सनल इंट्रस्ट है से इसमें personal interest नहीं standing का level a और बी तक limited लेकिन सोचिए कोई ऐसे इंस्ट्रूमेंट लेया से Supreme Court कोई ऐसे principles कड़े करें कोई a concepts like कोई a se maxims कोई ऐसे formula लेकिया है जिसके तेच सी भी अपपलाई कर सके तो defending elaborate हो गया कि नहीं standing extend हो गया कि नहीं standing बढ़ गया कि नहीं तो A, B से निकल के चुडीशरी इसको यह नाम देती है कि जस्टिस को एक्स्टेंड किया हमने C तक मतलब मतलब एक नदी बह रही है और वो नदी में पॉईजन है उस पानी को जहरीले पानी को पी के कि A का परिवार भी बिमार हो गया B का परिवार भी बिमार हो गया C एक सिंपल एंवार्मेंट लिस्ट है और वहां पर रिसर्च करने आ था C अपना मिनरेल वाटर पीता था C को कुछ भी नहीं हुआ Personal Interest A का है B का है C को कुछ भी नहीं हुआ C can approach the court क्योंकि यहां पर public interest है तो हमारा court 1970s के mid में मैंने आपको कल judges के नाम पढ़ाए उनके द्वारा यह system दिया गया कि आपकी standing को बढ़ाया गया है मतलब यह है कि आप सिरफ personal interest के cases में ही नहीं आप judiciary को अप्रोच कर सकते public interest के cases में भी अप्रोच कर सकते C जब court पहुचा है तो court ने पूछा है matter क्या है तो court ने का sir जो आपने नया instrument बनाया न public interest वाला litigation मैं उसके तहता हूँ मैं litigant तो हूँ but not by the dint of not by the virtue of personal interest I am litigant by the virtue of public interest लोग मर रहे हैं sir पानी पीने से नदी जहरीली है मैं litigant हूँ जी आप देखिए मैं आपका ध्यान इस तरफ लाना चाहता हूँ यह क्या किया थैंडललकुस व क्टा नियुकी स्टेंडलगे ऑफ लैट लोकस बढ़ गया की नहीं स्टेंडलगे पर र्सिपव स्थरी प्रींसिपल्ट स्वार्वाइब लंगों के लिए टक ले जाने के लिए स्टेंडिंग का लेवल बढ़ाना पड़ेगा परस्टेंटि इस तेड़ के आएगे उर भी आएंगे तभी निव्टा रहा है एक लड़ना गलत यह ठीक नहीं है स्टेंडिंग बढ़ाना पड़ेगा ताकि नियायकास तर और बढ़ सके जस्टिस और बड़े लेवल पर मिले बढ़ाया A और B खुद परेशान थे जहरीला पानी पीके लेकिन पहुंचा C है C ने केस लगा दिया क्योंकि C intelligent था, C पढ़ा लिखा था, C जानता था कि A और B की समस्या कहा है कि नदी के upstream में एक factory है जो hazardous chemicals उसमें डाल रही है, C यह सब जानता था A और B helpless थे due to their illiteracy, due to weak financial position तो वो तो कभी भी justice लहीं नहीं पाएंगे, ऐसा समाज अच्छा होता है उस समाज में जो लोग थोड़े से जागरुक हैं, जो awakened है, enlightened और aware है, educated है, उनका फाइदा larger society को नहीं मिलना चाहिए C उसी में था, C awakened था, enlightened था, aware था, इसका फाइदा A और B तक के समाज को नहीं जाना चाहिए इसको judiciary ने आज capable बनाया, कि तू भी एक नुमाइंदा है, इस समाज में हमारा, हम justice system देने वाले, तू justice को दूर दूर तक ले जाने वाला चल, आज से public interest litigation का अधिकार देते हैं, तू भी active हो जा, ये active होके काम करने लगा आज पास समझ में, और इस समाज तक भी अब नहाए पहुंचेगा, इसलिए ये active है, इसलिए ये active है, ए नहीं पहुंचा, बी नहीं पहुंचा, legislature executive ने पूछा, ए आया तुम्हारे पास, judiciary ने बोला नहीं, बी आया, यानि कि judiciary से executive legislature पूछ रहे हैं, पीडित आया तुमारे आ गई, इसके वाया, निजात पीडा से मिलेगा, पीडित को नहीं, पीडा से निजात दे दीजे, पीडित भी पीडा से मुक्त हो जाएगा, तो जुडी श्री ने कहा कि अब जुडी नहीं कि पीडित मेरे तक अब है, जुडी श्री ने कहा कि पीडा आनी चाहिए, पीड कौन लेके आ रहा है मैं टेंशन नहीं लूँगा मैं निजाद दूँगा तो पीड़ा पहुंच गई वहां तक जो डीच्री निजाद दे दिया फैक्टरी बंद कर दी यह और भी का जीवन कुछाल हो गया उन्होंने सी को थैंक्यू का सी आगे बढ़ गया सी एक्टिविस्ट यूमन राइट्स एक्टिविस्ट ऐसे सारे एक्टिविस्ट अभी पढ़ाऊंगा यह सारे बनके बैठ गए और दो सुवह से राजसाम तक यह लगे टीम रखकी तनकाहों पर पंदे रखके पी यल बनाने वाले जों पी यह टूसते रहते हैं जुड़ी जोड रही है कि के दे बही जैनुवन पी आई यल डाला करो किसी को हरास करने कि पील मट जासे यह सी है किसी अभी तो हो सकता था कि सी की भी एक वही चैमिकल बनाने वाली फैक्टरी है जैसी फैक्टरी इस रिवर के अप्स्ट्रीम में लगी हुई है कि सी का वह राइवल कर दिया कि वह इस पानी जहरी जहरी पानी से वो लोग बिमार हो रहे हैं और उसकी फैक्टरी बंद करा दी हो सकता है सी का इसमें निजी लाब हो लेकिन सी ने उसे परमानित ऐसे कर दिया कि यह जनलाब जनहेत था मेरा निजी इतना ही था ऐसे बहुत से फ्रोडलेंड केसे इसे भी बच रही है और यह कहा है कि पी एल से ओवर बडन ना करें जुडीश्री को अब अभी तो हम बात कर रहे हैं कि इसकी तो अब एक सवाल निकल के आया कि पब्ली के इंट्रस्ट लिटिगेशन इस दा आउटकम आप जुडीश्य एक्टिविजम सो पब्ली के इंट झाल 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 झाल